जै हिंडिये श्ट्रेंट देखे इस वीडियो में हम बात करेंगे एक वाइकेंसी के बारे में जो की IBPS के अंतरगर्थ आई हुई है तो इस डीटेल में समझेंगे कि कौन-कौन से लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं और क्या-क्या तो 850 रुपे लगेगा जी हां अगर आप जनरल या OBC कैटेगरी से हैं तो आपको 850 रुपे देना होगा वहीं पर आप अगर SC-STC हैं तो 175 रुपे देखे बैंक का जितना भी फॉर्म होता है आपको पता है कि उसमें जो की फी बहुत ही ज़्यादा लगती है तो IBPS का यहां और जो Fage Second का एकजाम है वो सितंबर या October महीने में होगा Age Limit की बात कर लेते हैं तो 18 से लेकर के 28 साल तक के student इस फॉर्म को भर सकते हैं ठीक है और वहीं पर जो Officer Scale है Officer Scale 1 के लिए 18 से लेकर के यह 28 से बढ़ा कर के 30 साल तक के student इस फॉर्म को भर सकते हैं वहीं पर बात करते ह हैं Scale 3 की तो 21 साल से लेकर के 40 साल और अधर पोश्ट के लिए 21 साल से लेकर के 32 साल तक के student इस फॉर्म को भर सकते हैं अब देखें huge vacancy हमने क्यों कहा क्योंकि आप देख सकते हैं कि 8106 पोश्ट है यहां पर यानि कि बहुत है जहां पर 150 vacancy जा रही हैं अधर सेक्टर में वह इस फॉर्म को भर सकते हैं eligibility criteria क्या है तो यहां पर अगर आप office assistant के लिए भरना चाते हैं तो इसके लिए total post है 4483 और यहां पर जो इसकी eligibility criteria है वो at least आपका bachelor degree होनी चाहिए किसी भी stream से ठीक है और अगर आप office scale 1 के लिए भरते हैं तो 2676 यहां पर vacancy है इसके लिए bachelor degree इसके लि पोश्ट है और इसके लिए bachelor degree के साथ साथ आपका minimum 50% होना अनिवार है graduation में clear और उसी प्रकार से office second के लिए यहां पर देखिए technology officer में उसी प्रकार से यहां पर at least one year होना चाहिए post वाला post experience और उसके बाद 50% at least आपका bachelor degree में होना चाहिए और इसमें condition है या तो electronics से होना चाह से या information technology से आपका bachelor होना चाहिए उसी प्रकार से आप देख सकते हैं CA के लिए यहां पर CA pass होना चाहिए आपको लिए आप इस form को भर सकते हैं officer third skill का जो है यहां पर देख सकते हैं कि आप 50% होना चाहिए graduation में बैचलर डिगरी में और साथ साथ 5 साल का experience होना चाहिए तो यह बहुत ही experience लोगों के लिए यहां पर है आगे बढ़ लेते हैं यहां पर जब बात करते हैं vacancy detail की तो आप देख सकते हैं कि अलग-अलग post के लिए अलग-अलग यहां पर जंदल के लिए 1969 यहां पर है और उसी प्रकार से EWS के लिए 415 तो अलग-अलग category में बाठ दिया गया है पुरा detail के साथ यहां पर आप इस form को भर सकते हैं सरकारी result.com पर भी जा करके या कि फिर इसकी official website पर भी जा करके इस form को आप भर सकते हैं यहां पर देख सकते हैं apply online यहां पर क्लिक करके आप इस form को भर सकते हैं साथ ही साथ इसका जो notification है हम telegram चैनल पर भेज़ देंगे दस उधीर पांड़े सर्च करके telegram से जुड़ सकते हैं और वहां से आप इसकी notification को ले सकते हैं बाकी जो भी student air force और बिल्कुल demotivated हो चुके हैं अभी के वक्त में वो कुछ सुनने को तयारी नहीं है तो ऐसे में समझ में नहीं आ रहा है कि क्या होगा एक दो दिन में मैं देखता हूँ कि आपके जो भी doubts है उसको मैं collect करूँगा आप comment box में comment कर दें कि क्या क्या समस्या है उसके बारे में ब हैं रिंद वंदे में